लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले पाकिस्तान में बड़ा हद्सा 18 लोगों की मौत इसलामबाद पाकिस्तान में आज एक बड़ा हद्सा होने से लगबग 18 लोगों की मौत हो गई है साथ ही 35 लोगों के घायल होने की खबर है यह हद्सा पाकिस्तान के उत्तर पस्चिम सुबह सुबह हुआ यहाँ पर एक तेल टेंकर और एक बस की आमने सामने की टक कर हुई थी इस हाथसे में कराची जा रही एक बस को खेबर पक्तूंबाप्रांत के कोहाट में विपरीत दिशा से आ रहे एक तेल टेंकर ने सामने से टक कर मांच दी मामले में जाच कर रहे एक अधिकारी ने बताया कि हाथसे में 18 यात्रियों की मौत हो गई जबकि 35 घायलों को यहां के नजदी की अस्पताल में ले जाया गया है मामले में इस हाथसे के बाद पुलिस जान्शक्च में जुट चुकी है पीडितों के परिजन भारी संख्या में जिले के अस्पतालों के बाहर शवों पर दावों को लेकर प्रतीक्षा कर रहे हैं पाकिस्तान में तेल टेंकर हाथसे के कारण यहां की चैल पहल भी कम रही हाथसा इतना भयानक था कि मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है घटना के बाद पीडितों के परिजन अपनों के शवों की पहचान करने अस्पताल पहुंच रहे हैं लेकिन इन में से ज्यादतर शवों को इसका दर्वानी पहुंची है कि उन्हें पहचाना मुश्किल हो रहा है